और मैं मानने प्रहान मंत्री जी से विने को नागरह करती हूँ कि क्रिपेर रिमोट का बटन दबाकर भक्ति विदान स्वामी प्रभुपात की 125 विजयंति के अफसर पर 125 रुपे का स्मारक सिक्का जारी करें और मैं आदर ने प्रहान मंत्री जी से विनम्रता पूर्वक्त कर बद्ध आगरह करती हूँ कि क्रिपेर अपने प्रेणा दायक शब्दों द्वारा हमारा मार्क दर्शन करें हरे क्रश्णा आज के इस पुण्य अवसर पर हमारे साथ जूड रहे देश के संस्कृति मंत्री स्रिमान जी किशन रेडी जी इसकौन ब्यूरो के प्रसिडेंट सी गोपार कृष्ण गोस्वामी जी और दुनिया के अलग अलग देशों से हमारे साथ जूड़े हुए सभे साथी क्रश्ण भक्त गण परसों स्री क्रश्ण जन्माष्ट में थी और आज हम स्रील प्रभुपार्द जी की 125 वी जन्म जैन्ति मना रहे हैं ये ऐसा है जैसे साधना का सूक और संतोष दोनों एक साथ मिल जाएं इसी भाव को आज पूरी दुनिया में स्रील प्रभुपत स्वामी ने लाखों करोडों अन्युआईगे और लाखों करोडों कृष्ण भक्त स्वाभावी कृप से अनुभाव कर रहे हैं मैं सामने स्क्रीन पर अलग-अलग देशों से आप सब साधकों को देख रहा हूं ऐसा लग रहा है जैसे लाखों मन एक भावना से बंदे हो लाखों शरीर एक कॉमन कॉंसेस्नेस से जुड़े हूए हो यह वो कृष्ण कॉंसेस्नेस है जिसकी अलग प्रभुपाद स्वामी जी ने पुरी दुनिया तक पहुँचाईगी साथियों हम सब जानते हैं कि प्रभुपाद स्वामी एक अलोकिक अलोकिक कृष्ण भक्तों थे ही साथी वो एक महान भारत भक्त भी थे उन्होंने देश के स्वतंत्रता संग्राम में संगर्ष किया था उन्होंने असयोग आंदोरन के समर्थन में स्कॉटिश कॉलेज से अपना डिप्लोमा तक लेने से मना कर दिया था आज ये सुकत संयोग है कि देश ऐसे महान देशवक्त का एक सो पचीसवा जन्मदिन एक ऐसे समय में हो रहा है जब भारत अपनी आजहादी के पचतर साल का पर्व अमृत महुस्व मना रहा है स्रीले प्रभपाज स्वामी हमेशा कहते थे कि वो दुनिया के देशों में इसलिए भ्रमार कर रहे हैं क्योंकि वो भारत की सबसे अमुल्य निधी दुनिया को देना चाहते हैं भारत का जो ज्ञान विज्ञान है हमारी जो जीवन संस्कृती और परंपराएं हैं उसकी भावना रही हैं अथभूत दयाम प्रती अर्थात जीव मात्र के लिए जीव मात्र के कल्यान के लिए हमारे अनुस्ठानों का भी अंत्रिम अंतिम मंत्र यही होता है इदम नममा यानि ये मेरा नहीं ये अखिल ब्रह्मान के लिए हैं संपूर्ण स्रिष्टी के हित के लिए हैं और इसलिए कि वे भारत के चिंतन और दर्शन को दुनिया तक ले जाएं स्रीलग प्रभुपाजी ने अपने गुरु के इस आदेश को अपना मिशन बना दिया और उनकी तपस्या का परिणाम आज दुनिया के कोने कोने में नजर आता है अम्रुत महोत्सों में भारत ने भी सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के मंत्र के साथ ऐसे ही संकल्पों को अपनी आगे की यात्रा का आधार बनाया है हमारे इन संकल्पों के केंद्र में, हमारे इन लक्षों के मून में भी वैश्वी कल्यार की ही भावना है और आप सभी इसके साक्षी हैं कि इन संकल्पों की पूर्ती के लिए सब का प्रयास कितना आवशक है आप कल्प ना कर सकते हैं अगर प्रभुपाजी ने अकेले विश्व को इतना कुछ दिया है तो जब हम सब उनके आशिरवात से एक साथ प्रयास करेंगे तो कैसे प्रणाम आएंगे हम जरूर मानिविय चेतना के उस सिखर तक पहुँचेंगे जहां से हम विश्व में और बड़ी भूमी का निभा सके प्रेम के संदेश को जन जन तक पहुँचा सके साथियों मानवता के हीत में भारत दुनिया को कितना कुछ दे सकता है आज इसका एक बहुत बड़ा उदान है विश्व भर में फैला हुआ हमारा योग का ज्ञान हमारी योग की परंपरा भारत की जो सस्टेनेबल लाइफस्टाइल है आईर्वेज जैसे जो बिज्ञान है हमारा संकल्प है किसका लाब पूरी दुनिया को मिले आत्म निर्भरता के बीजी समंत्र की स्रीलब प्रभुपाद अक्सर चर्चा करते से उसे भारत ने अपना धे बनाया है अरुदिशामे देश आगे बढ़ रहा है मैं कई बार जब आत्म निर्भर भारत और मेकिन इंडिया के लक्षों की बात करता हूँ तो मैं अपने अधिकारियों को बिज्निसमेन को इस कौन के हरे कृष्ण मुव्मेंट की सबलता का उदार देता हूँ हम जब भी किसी दूसरे देश में जाते हैं और वहां जब लोग हरे कृष्ण बोलकर मिलते हैं तो हमें कितना अपनापन लगता है कितना गवरों भी होता है कलपना करिए यही अपनापन जब हमें मेक इन इंडिया प्रोड़क के लिए मिलेगा तो हमें कैसा लगेगा इस कौन से सिक्कर हम इन लक्षों को भी हासिल कर सकते हैं साथियों भगवान क्रश्ण ने अर्जुन से कहा था नहीं ज्ञानेन सद्धुशं पवित्र में ही विद्धते अर्थात ज्ञान के समान पवित्र कुछ भी नहीं है ज्ञान को इस सर्वुच्चता देने के बाद उन्होंने एक और बात कही थी मैव मन अधस्तत्व मै बुद्धिम निवेश्टय यानि ज्ञान विज्ञान को हासिल करने के बाद अपने मन को बुद्धी को क्रश्ण में लगा दो उनकी भक्ति में समर्पित कर दो ये विश्वास ये बल भी एक योग है जिसे गीता के बारवे अध्याय में भक्ति योग कहा गया है और इस भक्ति योग का समर्थ है बहुत बड़ा होता है भारत का इतिहास भी इसका साक्षी है जब भारत गुलामी के गहरे गर्त में फस गया था अन्याय अत्याचार और सोशन से पीडित भारत अपने ग्यान और शक्ति पर ध्यान नहीं लगा पा रहा था तब ये भक्ति ही थी जिसने भारत की चेतना को जिवन्त रखा भारत की पहचान को अक्षुन न रखा आज विद्वान इस बात का आकलन करते हैं कि अगर भक्तिकाल की सामाजी क्रांती न होती तो भारत न जाने कहां होता किस स्वरूप में होता लेकिन उस कठीन समय में चैतन्य महाप्रभु जैसे संतों ने हमारे समाज को भक्ति की भावना से बांदा उन्होंने विश्वास से आत्मविश्वास का मंत्र दिया आस्था के भेदभाव सामाजी उँच नीच अधिकार अनाधिकार भक्ति ने इन सब को खत्म करके शीव और जीव के बीच एक सीधा सम्मन्द बना दिया साथियों भारत के इतिहास का अध्यन करें तो आप ये भी पाएंगे कि भक्ति की इस डोर को थामे रहने के लिए अलग अलग कालखन में रिशी महर्शी और मनिशी समाज में आते रहें अवतरित होते रहें एक समय अगर स्वामी विवेकन जैसे मनिशी आये जिन्होंने बेद वेदान को पस्चिम तक पहुचाया तो वहीं विश्व को जब भक्ति योग को देने की जिम्मेदार आई तो स्रील प्रफपाद जी और इसकोंड इस महान कार्य का बिड़ा उठाया उन्होंने भक्ति वेदान को दुनिया की चेतना से जोड़े का काम किया ये कोई साधान काम नहीं था उन्होंने करीब सत्तर साल के उसम्म्र में इस कौन जैसा वैस्विक मिशन शुरू किया जब लोग अपने जीवन का दाइरा और सक्रिता कम करने लगते हैं ये हमारे समाज के लिए और हर व्यक्ति के लिए एक बड़ी प्रेणा है कई बार हम देखते हैं लोग कहने लगते हैं कि उम्र हो गई नहीं तो बहुत कुछ करते या फिर अभी तो सही उम्र नहीं है ये सब काम करने के लिए लेकिन प्रभुपाज स्वामी अपने बच्पन से लेकर के पूरे जीवन तक अपने संकल्पों के लिए सक्रिय रहे प्रभुपाज जी समुद्री जहाद से जब अमेरिका गए तो वो लगवग खाली जेव थे उनके पास केवल गीता और स्रिमत भागवत की पूझी थी रास्ते में उन्हें दो-दो बार हार्ट एटेक आया यात्रा के दर्वियान जब वो नियूर्क पहुँचे तो उनके पास खाने की व्यवस्ता भी नहीं थी रहने के तो ठिकाना ही नहीं था लेकिन उसके अगले ग्यारा सालों में दुनिया ने जो कुछ देखा सुरधे अटल जी के शब्दों में कहें तो अटल जी ने इनके विशे में कहा था वो किसी चबतकार से कम नहीं था आज दुनिया के अलग-अलग देशों में सेंकड़ इसकौन मंदीर है कितने ही गुरुकुल भारतिय संस्कृति को जिवन्त बनाये हुए है इस कौन ने दुनिया को बताया है कि भारत के लिए आस्था का मतलब है उमंग, उत्सा और उल्लास और मानवता पर विश्वास आज अक्सर दुनिया के अलग-अलग देशों में लोग भारतिये वेश्वुशा में किर्टन करते दिख जाते हैं कपड़े साधे होते हो, हाथ में ढोलक, मंजीरा जैसे बाद्य यंत्र होते हैं हरे कृष्ण का संगीत मैं किर्टन होता है और सब एक आत्मिक शांते में जूम रहे होते हैं लोग देखते हैं तो उन्हें यही लगता है कि शायत कोई उत्सव या आयोजन है लेकिन हमारी यहां तो यह किर्टन, यह आयोजन जीवन का सहज हिस्सा है आस्था का यह उल्लास महिश्वरूप निरंतर पूरी दुनिया में लोगों को आकर्शित करता रहा है यह आनंद आज ट्रेश से दबे विश्व को नई आशा दे रहा है सात्यों, गीता में भगवान कृष्ण का कथाने अद्वेश्टा सर्व भुतानाम मैत्रह करुण एवच निर्ममोंदिर हंकारह समधुख सुख स्वमी खर्थात जो जीव मात्र से प्रेम करता है, उनके लिए करुणा और प्रेम रखता है किसी से द्वेश नहीं करता, वही भगवान को प्रिय है यही मंत्रा हजारों सालों से भारत के चिंतन का आधार रहा है और इस चिंतन को सामाजिक आधार देना का काम हमारे मंदिरों ने किया है इस कौन मंदिर आज इसी सेवा परंपरा के आधुनिक केंद्र मन कर उबरे है मुझे आध है, जब कच्छ में भूकम पाया था तो किस तरह इस कौन ने लोगों की सेवा के लिए आगे बढ़कर काम किया था जब भी देश में कोई आपदा आई है चाहे वो उत्राखन की तरास्दी हो या ओडिशा और मंगाल में साइकलोन की तबाई इस कौन ने समाज का संबल बनने का काम किया है कोरोना महामारी में भी आप करोणों मरीजों उनके परीजनों और प्रवाश्यों के लिए लगातार भोजन और दूसरी जरुतों की द्यवस्ता करते आ रहे हैं महामारी के अलावा भी लाखों गरीबों के भोजन और सेवा का अनवरत अभियान आपके मार्दम से चलता रहा था है जिस तरह से इस कौन ने कोविड मरीजों के लिए अस्पताल बनाए और अब वैक्सिन अभियान में भी सहवागिता निभा रहे हैं उसकी भी जानकारी मुझे लगातार मिलती रहती हैं मैं इस कौन को इस से जुड़े सभी भक्तों को आपके इस सेवा यग्य के लिए बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ साथियो आज आप सत्य सेवा और साधना के मंत्र के साथ न केवल कृष्ण सेवा कर रहे हैं बलकि पूरी दुनिया में भारती आदर्शों और संस्कारों के ब्रेंड एम्बिशेडर के भी भूवी का निभा रहे हैं भारत का सास्वत संस्कार है सर्वे भवन्तु सुखिनाह सर्वे संतु निरामया यही विचार इस कौन के जरिये आज आप सभी का लाखो करोडों लोगों का संकल्प बन चुका है इश्वर के पति प्रेम और जीव मात्र में इश्वर के दर्शन यही इस तंकल्प की सिद्धि का मार्ग है यही मार्ग हमें विभूती योग विभूती योग ध्याय में वगवान ने बताया है हमें विश्वास है कि वासु देवह सर्वम का यह मंत्र हम अपने जीवन में भी उतारेंगे और मानव मात्र को भी इस एक्ता की अनुभूती कराएंगे इसी भावना के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हरे कृष्ण झाल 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 झाल